प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किसने किया था? तो वो किया था खुराना ने। खुराना ने जो है वो डीएनए का सर्वप्रथम संश्लेषण किया था। ऑप्शन भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डीएनए उंगली छाप का प्रयोग किसकी पहचान के लिए किया जाता है? तो डीएनए उंगली छाप का प्रयोग जो होता है माता पिता की पहचान या बलात्कारी की पहचान, चोर की पहचान करने के लिए इनका प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन डी सही होगा, उपयुक्त सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व स्तर के प्रोग्राम ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट का संबंध किससे है? तो ये है मानव जीनों और उनके अनुक्रमों की पहचान और मानचित्रण से। ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डीएनए परीक्षण किया गया था। डीएनए परीक्षण जो था वो किसके द्वारा किया गया था? तो डी डॉक्टर एलेक जेफरीज द्वारा, डॉक्टर एलेक जेफरीज द्वारा डीएनए का परीक्षण किया गया था। बट इसमें है क्या, इसमें देखिए क्या दिया हुआ है, प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किसने किया था? अगर प्रयोगशाला शब्द लग जाता है तो खुराना हो जाएगा, ठीक है। और अगर सिर्फ ये रहे डीएनए परीक्षण किया गया था तो किसके द्वारा किया गया था? डॉक्टर एलेक जेफरीज द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन से तथ्य मानव जीनोम परियोजना से संबंधित है? तो ये जो है यह परियोजना 1990-2003 के मध्य संपन्न हुई थी, सही है। इनका उद्देश्य अधिक शुद्ध और सूक्ष्मतम स्तर पर मानव जीनोम की विधियों का विकास करना था, ये भी बात सही है। भारत ने मानव जीनोम परियोजना में भाग लिया, ये गलत है, भारत ने इसमें भाग नहीं लिया था। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी एक और दो सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किन्हें अनुवांशिक इंजीनियरिंग का जनक माना जाता है? अनुवांशिक इंजीनियरिंग का जनक किसे माना जाता है? ये माना जाता है ऑप्शन ए पॉल वर्ग को। पॉल वर्ग को अनुवांशिक इंजीनियरिंग का जनक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी विधि या प्रक्रिया जैव प्रौद्योगिकी है? जैव प्रौद्योगिकी विधि जो होती है उनके थ्रू क्या करते हैं? दही बनाया जाता है। दही बनाया जाता है, ये कौन सी विधि है? ये जैव प्रौद्योगिकी विधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीव के क्लोन के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो क्लोन जो बनता है उसमें क्या होता है? अलैंगिक विधि से उत्पन्न किया जाता है। क्लोन जो होता है इसमें अलैंगिक विधि से उत्पन्न किया जाता है। अलैंगिक विधि क्या होता है? इसमें माता पिता भाग नहीं लेते हैं, उसे अलैंगिक विधि कहते हैं। क्लोन का मतलब होता है सेम हमशक्ल का बनाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीवों हरविंद खुराना को किस आविष्कार के लिए सम्मानित किया गया? हर गोविंद खुराना को किस आविष्कार के लिए सम्मानित किया गया था? तो इसको जीन के संश्लेषण के लिए, जीन के संश्लेषण के लिए हरगोविंद खुराना को सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक वयस्क दैहिक कोशिका से क्लोन की गई प्रथम स्तनपायी डॉली के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तो देखते हैं ऑप्शन ए क्या था, डॉली की मृत्यु वर्ष 2003 में हुई थी, ऑप्शन ए सही है। डॉली अपनी मां की मात्र एक कोशिका से उत्पन्न की गई थी, तो ये भी सही है। डॉली का जन्म स्कॉटलैंड में हुआ था, ये भी सही है। डॉली का जन्म वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में हुआ था, ये क्या गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन मनुष्य द्वारा निर्मित अनुवांशिक रूप से अभियांत्रिक प्रथम जीवित जीव है? तो वो कौन सा है? डॉली है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डीएनए फिंगरप्रिंट का निर्धारण किया जाता है। डीएनए फिंगरप्रिंट का निर्धारण किया जाता है डीएनए तंतु में क्षारक युग्मों के क्रम से। डीएनए तंतु में क्षारक युग्मों के क्रम से। डीएनए तंतु में क्षारक युग्मों के क्रम से डीएनए फिंगरप्रिंट का निर्धारण किया जाता है।